मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। अगर आपको मेरे चैनल की स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिए। ओके, फिर एफएफ का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि विंग पार्किंग लॉट की तरफ जा रहा था, जहां लैंसी चैन पहले से उसका इंतज़ार कर रहे थे। अब आगे विंग की हमेशा से आदत थी रात के समय खुद ड्राइव करके घर जाना, क्योंकि उसे रात को हमेशा लेट हो जाता था। वो ड्राइवर को वेट नहीं करवाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपने ड्राइवर से कह रखा था कि वो टाइम से अपने घर चले जाए। विंग को तो पता भी नहीं था कि कोई सुबह से उनका इंतज़ार कर रहा है, क्योंकि उन्होंने अपने मैनेजर को ऑर्डर दे रखा था कि कोरिया से अगर कोई भी ऑफ़र आता है तो मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनके मैनेजर ने अभी कुछ दिन पहले ही डांट खाई थी जब वो कोरिया से आए म्यूजिक डायरेक्टर का ऑफ़र विंग को बताने गए थे, इसलिए इस बार मैनेजर विंग को कुछ बताने नहीं गए। विंग पार्किंग लॉट पहुंच जाते हैं। वो देखते हैं कि कोई इंसान पहले से ही पार्किंग लॉट में खड़ा है। विंग उन्हें नहीं जानते थे क्योंकि उन्होंने तो इससे पहले कभी भी लैंसी चैन को नहीं देखा था। लैंसी चैन विंग को देखते ही पहचान गए कि ये वुजियान है। विंग अपनी कार के पास आते हैं और कहते हैं, सर क्या आप साइड हो सकते हैं, ये मेरी कार है। लैंसी चैन कहते हैं, मुझे आपसे बात करनी है, मेरे पास आपके लिए एक ऑफ़र है, पैसे आप जितने चाहे उतने मांग सकते हैं। विंग कहता है, सर अगर आप कोई सिंगिंग प्रोजेक्ट देना चाह रहे हैं तो आप मेरे मैनेजर से बात कर सकते हैं, वो मेरी फ़ीस आपको बता देंगे। लैंसी चैन कहते हैं, मैं आपको सियोल ले जाना चाहता हूँ, आपको एक्टिंग करनी होगी, आप इस काम के जितने चाहे उतने पैसे ले सकते हैं। विंग कहता है, सर मैं एक्टर नहीं सिंगर हूँ और मैं कोरिया नहीं जाता, इसलिए आप मेरा रास्ता छोड़िए, मुझे लेट हो रहा है, मेरी मॉम मेरा इंतज़ार कर रही होंगी। लैंसी चैन कहते हैं, प्लीज़ आप मना मत करिए, आप किसी की ज़िंदगी बचा सकते हैं अपनी एक्टिंग के द्वारा। विंग लैंसी चैन की कोई भी बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे क्योंकि उन्हें पैसे में कोई इंटरेस्ट नहीं था। विंग अपनी कार में बैठते हैं और कार स्टार्ट कर देते हैं। अभी कार स्टार्ट ही हुई थी कि लैंसी चैन चिल्ला के कहते हैं, मेरे लैंजा को आप में विंग नज़र आता है, प्लीज़ आप मेरे साथ चलिए, मुझे ऐसे मना मत करिए, हमारी आखिरी उम्मीद आप ही हो। विंग ने जैसे ही लैंजा का नाम सुना वो अपनी कार को रोक देते हैं। विंग अपनी कार से बाहर निकल जाते हैं और कहते हैं, आपने क्या कहा? लैंसी चैन कहते हैं, आप हमारी आखिरी उम्मीद हो। विंग कहते हैं, आप किसका नाम ले रहे थे? लैंसी चैन कहते हैं, लैंजा मेरा छोटा भाई है, उसे आप में विंग नज़र आता है, प्लीज़ आप हमारी मदद कर सकते हैं लैंजा को ठीक करने में, आप जितने पैसे मांगोगे हम देने के लिए तैयार हैं। विंग कहते हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, आप कहना क्या चाहते हैं, आपके भाई को क्या हुआ और मुझे क्या करना है? लैंसी चैन कहते हैं, मेरा भाई विंग से बहुत प्यार करता था, उसकी मौत के बाद उसका दिमागी संतुलन खराब हो गया, आपको बस कुछ दिन वहाँ पर विंग बन के रहना है, क्या पता वो ठीक हो जाए, फिर आप वापस आ जाना। विंग कहता है क्या आपका भाई विंग से प्यार करता था, ये आपको कंफर्म है? लैंसी चैन कहते हैं वो विंग से बहुत प्यार करता था। विंग कहता है क्या वो एक दूसरे को डेट कर रहे थे? लैंसी चैन कहते हैं मुझे ज़्यादा कुछ नहीं पता, मुझे बाद में पता चला कि मेरा भाई विंग से प्यार करता है। विंग अपने मन में कहता है ये तो कुछ नया सुनने को मिल रहा है। जिसने विंग को जहर दिया, उसे इंसल्ट किया, उसको पूरे कॉलेज कैफ़े के सामने नीचा दिखाया, वो कोल्ड एंड एरोगेंट लैंजा विंग से प्यार करता था, इतना प्यार करता था कि पहले उसे जान से मार डाला, फिर अपना दिमागी संतुलन भी खो बैठा। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन देखना तो पड़ेगा लैंसी चैन लैंजा के ब्रदर कितना सच कह रहे हैं। दूसरों को दुखी पहुंचाने वाला इंसान आज खुद दुखी है। लैंजा मैं तुमसे नफरत करता हूँ, अब मेरा टाइम आया है तुम्हें इंसल्ट करने का। लैंसी चैन कहते हैं आप क्या सोच रहे हैं, क्या आप मेरी मदद करेंगे? प्लीज़ मना मत करिएगा, मुझे आपसे बहुत उम्मीद है, आपको जितनी फ़ीस लेनी है आप ले सकते हैं। विंग कहता है ठीक है, मैं तैयार हूँ वहाँ जाने के लिए, और रही फ़ीस की बात, जब आपका भाई ठीक हो जाएगा तो मैं मांग लूँगा। लैंसी चैन कहते हैं ठीक है, मैं फिर कल की टिकट कटा लेता हूँ आपके लिए और अपने लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरी रिक्वेस्ट को मान ली। विंग कहता है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, और हाँ आप मेरी टिकट मत कटाइए, मुझे कुछ काम है, आप जाइए, मैं पीछे से आ जाऊँगा। लैंसी चैन कहते हैं अगर आप मेरे साथ चलते तो अच्छा होता। विंग कहते हैं आप टेंशन मत लीजिए, मैंने अगर एक बार कह दिया कि मैं आऊँगा इसका मतलब मैं आऊँगा। एक बात और, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि आपका भाई ठीक हो जाए, क्योंकि मैं भी चाहता हूँ कि वो ठीक हो जाए। लैंसी चैन विंग को थैंक यू कहते हैं। विंग अपने मन में कहते हैं लैंजा तुम्हें ठीक होना पड़ेगा, तुमने जो भी पाप किए हैं तुम्हें उन सब का सामना करना पड़ेगा। विंग कहता है सर अब आप जाइए, मेरी मॉम चिंता कर रही होंगी। विंग का फ़ोन बजने लगता है। विंग कहते हैं देखा मैंने कहा था ना, आज मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो गया। विंग फ़ोन रिसीव कर लेता है। उधर से मिसेस लैन कहती है बेटा आज तुम्हें घर आना है या नहीं? तुमने मुझे परेशान कर रखा है, तुम्हें पता है ना मैं तुम्हारे बिना खाना नहीं खाती, तुम्हारा ब्रदर भी कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। लैंसी चैन को हल्की हल्की आवाज़ सुनाई दे रही थी मिसेस लैन की। लैंसी चैन अपने मन में कहते हैं ये आवाज़ इतनी जानी पहचानी क्यों लग रही है, क्या मैं वुजियान के मोम को जानता हूँ? मेरा दिल क्यों कह रहा है कि मैं इन्हें अच्छे से जानता हूँ। विंग कहते हैं मॉम मैं बस अभी पहुँच रहा हूँ, कोई पुराना दोस्त मिल गया था जिससे मैं बात करने लगा। मिसिस लैन कहती है ठीक है जल्दी आओ। विंग कॉल काट देता है और कहते हैं सर अब मुझे जाना होगा, हम सियोल में मिलते हैं, मैं वहाँ पहुँचते ही आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। लैंसी चैन कहते हैं आप किन से बात कर रहे थे, क्या आप हमेशा से यूएसए में रहते हैं? विंग कहता है मैं अपनी मॉम से बात कर रहा था, और हाँ मेरा होम टाउन यूएसए है।
ओके सर, मैं जाता हूँ। विंग वहाँ से चला जाता है। लैंसी चैन कहते हैं, नहीं, मुझे गलतफहमी हो गई है, मैं उस आवाज़ को कैसे पहचान सकता हूँ? मैं तो इससे पहले कभी यूएसए नहीं आया, तो वुजियान की मॉम से मिलने का तो सवाल ही नहीं उठता। लगता है वुजियान अपनी मॉम से बहुत प्यार करते हैं। लोग कहते हैं ये रूड है, लेकिन मुझे तो ऐसा बिल्कुल नहीं लगा। काश ये सच में विंग होते, मुझे ये बहुत पसंद आए। लैंसी चैन सियोल की टिकट ले लेते हैं। विंग अपने मेंशन में पहुंच जाते हैं। सब मिलकर खाना खा रहे थे। काय कहता है, वुजियान मुझे सियोल जाना पड़ेगा, मुझे वहाँ के हॉस्पिटल में जॉब मिल गई है, मैंने अप्लाई किया था। विंग कहता है, ब्रदर मुझे भी सियोल जाना है, वहाँ कोई प्रोजेक्ट है। काय कहता है, लेकिन तुम तो कोरिया नहीं जाते। विंग कहते हैं, ब्रदर ये इम्पोर्टेंट है। मॉम आप भी हमारे साथ चल रही हो, आप पैकिंग कर लीजिए जो भी इम्पोर्टेंट सामान है। विंग वैंकिंग पर कॉल करता है और कहता है, मैं सियोल आ रहा हूँ, क्या तुम मुझे कोई घर दिलवा सकते हो? वैंकिंग कहती है, तुम मेरे घर में रह सकते हो, तुम्हें कहीं और जाने की क्या ज़रूरत है, तुम्हें कहीं और क्यों रहना है, और तुम यहाँ आ रहे हो तो क्या कोई काम है? विंग कहता है, हम मिलके बात करते हैं जब मैं सियोल पहुँच जाऊँगा, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। और हाँ, मॉम और काय भी आ रहे हैं, फिर हम तुम्हारे घर में ही रहेंगे, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? वैंकिंग कहती है, मुझे तुमसे कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती। दोनों कॉल काट देते हैं। काय इस बात से खुश था कि उसे वैंकिंग के साथ रहने का मौका मिलेगा। वो सोच रहे थे क्या पता प्यार का इजहार करने का भी मौका मिल जाएगा। वैंकिंग इस बात से खुश थे कि उसको विंग के साथ रहने का मौका मिलेगा। लैन सिचन नेक्स्ट डे सियोल पहुंच जाते हैं। घर पहुंचते ही मिस्टर और मिसेस भी पूछते हैं, वुजियान ने क्या कहा, क्या वो तैयार हो गए हमारी मदद के लिए? लैन सिचन कहते हैं, मॉम मुझे सांस तो लेने दीजिए। हाँ वुजियान मान गए हैं, वो एक से दो दिन में यहाँ आ जाएंगे। उनके लिए लेंजा के बगल वाला रूम रेडी करवा दीजिए, वो जितना लेंजा के पास रहेंगे लेंजा के लिए उतना अच्छा होगा। अब मेरा भाई जल्दी ठीक हो जाएगा, बस हमारी मॉम भी जल्दी मिल जाए, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा, फिर हम सब मिलके एक साथ रहेंगे। मिसेस भी कहती है, तुम अपने रूम में जाके रेडी हो जाओ, फिर कुछ खा लेना। लैन सिचन वहाँ से चले जाते हैं। मिसेस भी अपने हस्बैंड से कहती है, पता नहीं वुजियान के यहाँ आने से मुझे इतनी खुशी क्यों हो रही है, ऐसा लगता है जैसे मेरा उससे कोई रिश्ता है। मिस्टर वी कहते हैं, शायद वो विंग की तरह दिखता है इसलिए तुम्हें ऐसा लग रहा है। मिसेस भी कहती है, हाँ ऐसा हो सकता है। वो कॉल करके जियांग को भी बता देते हैं कि वुजियान आने के लिए तैयार हो गए। सब बहुत खुश थे कि लेंजा अब ठीक हो जाएगा। वेनिंग नी हुसैन को कॉल करके बता देता है कि विंग आ रहा है। नी हुसैन कहते हैं, हमारे इतना कहने पर भी वो कभी तैयार नहीं हुआ यहाँ आने के लिए, अब ऐसा क्या काम पड़ गया जो वो आने के लिए तैयार हो गया। वेनिंग कहते हैं, मुझे नहीं पता, वो आके बताएगा, इसलिए कल तुम भी घर पहुंच जाना, कल ही पता चलेगा वो क्यों आने के लिए तैयार हुआ है। जहाँ तक है वो कोई कंसर्ट के लिए तो नहीं आ रहा होगा, कारण तो कोई और ही होगा। वेनिंग कहता है, अच्छा ठीक है, मुझे सीजे बुला रही है, मैं जा रहा हूँ, हम बाद में बात करते हैं।
वैंकिंग विंग का रूम रेडी करने में लगी हुई थी क्योंकि कल उसका प्यार आ रहा था। तीन साल से वैंकिंग को कभी भी मौका नहीं मिला विंग से मिलने का। वो सिर्फ फ़ोन पर ही बात करते थे। नेक्स्ट डे विंग, काय और मिसेस लैन सियोल पहुंच जाते हैं। उन्हें रिसीव करने के लिए वैंकिंग, वैनिंग और नी हुसैंग भी आए थे। सब मिलकर वैंकिंग के घर पहुंच जाते हैं। पहले सब फ्रेश होते हैं, फिर लिविंग रूम में इकट्ठे होते हैं। सब इंतज़ार कर रहे थे कि विंग उन्हें कारण बताए, आखिर उसका मन चेंज कैसे हो गया। विंग उन्हें सब कुछ बता देता है। नी हुसैन कुछ बोलने ही वाला था, लेकिन वैनिंग इशारों से उसे मना कर देता है। नी हुसैन विंग को सब कुछ बताने वाला था जो भी उसके जाने के बाद हुआ, और ये भी कि उसके मॉम और डैड लैंड मेंशन में रहते हैं। वैंकिंग कहती है, तुम लैंजा की मदद करना चाहते हो, तुम उसे ठीक करना चाहते हो, क्या तुम अभी भी उससे प्यार करते हो? विंग कहता है, मैं उससे नफरत करता हूँ। हाँ, मैं चाहता हूँ कि वो ठीक हो जाए ताकि उसने जो भी पाप किए हैं उसे उसका एहसास तो हो कि उसने क्या-क्या किया है। जब उसे अपने पाप के एहसास होंगे तभी तो वो अपने आप से नफरत करने लगेगा। अगर हमेशा के लिए उसका दिमागी संतुलन खराब रहा तो उसका जीना तो आसान हो जाएगा, और मैं नहीं चाहता कि वो अपनी ज़िंदगी आसानी से काटे। मैं चाहता हूँ वो हर पल रिग्रेट करे उसने जो भी किया है। उसके भाई को गलतफहमी है कि लैंजा मुझसे प्यार करता है। उन्हें लगता है उसका दिमागी संतुलन खोने का कारण मेरी मौत है। ज़रूर उसका कारण कुछ और होगा। कहीं उसके बॉयफ्रेंड को तो कुछ नहीं हो गया जिसके कारण उसकी ऐसी हालत हो गई। वैंकिंग कहती है, उसे उम्र कैद की सज़ा हो गई है तुम्हारे मौत के जुर्म में। विंग कहता है, मैं थक गया हूँ, मैं आराम करने जा रहा हूँ। विंग अपने रूम की बालकनी पर खड़ा होकर कहता है, लैंजा तुम ये बर्दाश्त नहीं कर पाए कि तुम्हारे प्यार को उम्र कैद हो गई। अब मुझे पता चला तुमने अपना दिमागी संतुलन कैसे खो दिया, लेकिन मिंग्याओ को सज़ा कैसे हुई? फिर विंग कहता है, मुझे इस बारे में कुछ नहीं सोचना। नी हुसैंग अपने घर जाने के लिए निकल जाता है। पीछे से वैनिंग भी निकल जाता है। वैनिंग न्यू हुसैंग का हाथ पकड़कर कहता है कि क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? नी हुसैंग कहता है, तुमने मुझे कुछ बोलने क्यों नहीं दिया? उस बेवकूफ़ को लग रहा है लैंजा के दिमागी संतुलन खोने का कारण मिंग्याओ है। तुमने देखा जैसी वैंकिंग ने मिंग्याओ को उम्र कैद की सज़ा हो गई ये बताया, विंग के चेहरे का रंग कैसे बदल गया था। वो कितनी जल्दी अपने रूम में चला गया, क्योंकि आगे की थ्योरी उसने खुद बना ली होगी। वैनिंग कहता है, नी हुसैन अब उसे खुद जानने दो हर बात को, क्योंकि हम कई बार कोशिश कर चुके हैं उसे सारी बात बताने की, लेकिन उसने हर बार हमारी बात को सुनने से मना कर दिया। अगर हम उसे बता देते कि लैंड मेंशन में उसकी रियल मॉम और डैड है तो शायद वो लैंड मेंशन कभी नहीं जाता, क्या पता वो लैंजा की मदद भी नहीं करता।
उसे एक एक करके सारी बात खुद जानने दो, बाकी जो भी उसकी किस्मत में होगा वही होगा। हम तो पहले भी कई बार कोशिश कर चुके हैं उसे सब कुछ बताने की और उसे यहाँ वापस बुलाने की। हम तो हमेशा से चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए, लेकिन इससे कुछ भी नहीं हुआ। नी हुसैन कहता है, तुम ठीक कह रहे हो, हमें इंतज़ार करना चाहिए अपने आप सब कुछ ठीक होने का। विंग ने कितनी कोशिश करी कि वो सियोल वापस ना आए, लेकिन उसे वापस आना पड़ा। वो चाहता था कि लेंजा से वो कभी भी ना मिले, लेकिन अब वो उसी के मेंशन में उसके साथ रहेगा जब तक वो ठीक नहीं हो जाता। इसलिए हमें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपनी किस्मत से कहीं नहीं भाग सकता। अगर उसके किस्मत में लेंजा का साथ लिखा है तो उसे कोई बदल नहीं सकता, इसलिए हमें सब कुछ किस्मत पे छोड़ देना चाहिए। नी हुसैन कहता है, अच्छा ठीक है, मैं जा रहा हूँ, नहीं तो ब्रदर मुझे छोड़ेंगे नहीं, कहेंगे इतनी लेट तक कहाँ घूम रहा था। वैनिंग कहता है, ठीक है, तुम अपना ख्याल रखना। नी हुसैन अपने मेंशन के लिए निकल जाता है। वैनिंग वापस अपने घर में चला जाता है। वैंकिंग कहती है, वैनिंग तुम नी हुसैन को बता क्यों नहीं देते तुम उससे प्यार करते हो? वैनिंग कहता है, सीजे आप भी कुछ भी बोलते हो, आपको किसने कहा कि मैं उससे प्यार करता हूँ? वैंकिंग कहती है, तुम्हारी आंखों में दिखता है, अपने प्यार का इजहार कर दो इससे पहले कि वो किसी और को पसंद करने लगे। वैनिंग शर्मा के अपने रूम में चला जाता है। वैंकिंग अपने मन में कहती है, एक तो मैं अपने प्यार का इजहार नहीं कर पा रही, मुझे समझ में नहीं आता कि कैसे अपने प्यार का इजहार करूं। क्या वो मेरे प्यार को एक्सेप्ट करेगा? उसे अभी तक एहसास नहीं हुआ कि मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ। इधर काय अपने मन में सोच रहा था, वैंकिंग तुम मेरे प्यार को कब समझोगे? मैं तुमसे कॉलेज के समय से ही प्यार करता हूँ, लेकिन मैं अपने प्यार का एहसास तुम्हें दिला के रहूँगा। विंग अपना फ़ोन निकालता है और लैंसी चैन का नंबर डायल करता है। लैंसी चैन कहते हैं, वो जियान आप यहाँ पहुँच गए, आपने मुझे इन्फॉर्म क्यों नहीं किया, मैं आपको रिसीव करने आ जाता। विंग कहता है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, आप मुझे अपना एड्रेस सेंड कर दीजिए, मैं कल आपके मेंशन में आ जाऊंगा। लैंसी चैन कहते हैं, आप कहाँ रुके हैं, आप मुझे बता दीजिए, मैं लेने आ जाऊंगा। विंग कहता है, आपको तकलीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप मुझे एड्रेस दे दीजिए। लैंसी चैन विंग के फ़ोन पर अपना एड्रेस सेंड कर देते हैं। विंग कहता है, अच्छा ठीक है, हम कल मिलते हैं। ऐसा कह के विंग अपना फ़ोन काट देते हैं। विंग अपने मन में कहते हैं, लैंजा हम कल मिलेंगे। लास्ट टाइम मैंने तुम्हें जब देखा था, जब तुमने मुझे जहर वाला ड्रिंक दिया था, तुमने मुझे धोखा दिया था। सिर्फ इस वजह से तुम मुझसे प्यार से बात करने आए थे ताकि तुम मुझे जहर दे सको, और आज तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत है। ऐसा सोचकर विंग सोने चला जाता है, क्योंकि कल उसे लैंड मेंशन जाना था। उसे अपने बीते हुए कल का सामना करना था, जिससे वो अब तक दूर भाग रहा था। कल विंग खुद उसका सामना करने जा रहा था। कल का इंतज़ार सबको था। ओके गाइज, आज का पार्ट यहीं रखते हैं। Bye, thank you.